Hello pet cares, welcome to Pet Pause. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक फेमस ब्रीड ऑफ डॉग जिसको हम Labrador retriever या लैब या फिर Labrador के नाम से जानते हैं, और जो कि एक बहुत फेमस ब्रीड है all over the world, mostly in India भी। सो, अगर मैं बात करूँ इनकी एक detailed all about their things, so उसके लिए मैंने एक इंग्लिश में वीडियो बना रखी है जिसमें मैंने बहुत अच्छे से डिटेल्ड में सब कुछ बता रखा है। सो, जाके देख लेना यार, ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोनों में लिंक दे रखा है, ठीक है। तो अभी अगर मैं बात करूँ Labrador के बारे में तो इनका यार मैं इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहा, मैं इनकी स्पेसिफिकेशन बता रहा हूँ कि आपको ये क्यों बाई करना चाहिए और इनका nature, every kind of stuff according to my nature and that dog's nature. So Labrador retriever एक ऐसी ब्रीड है जो पहले के टाइम पे यार रिट्रीव गन डॉग्स बोला जाता था इनको, retriever गन डॉग्स। सो जो कि फ़िश को कैच करने में हेल्प करते थे और इनका ओरिजिन है न्यू फाउंड Labrador से, जो कि एक स्टेट का नाम है Labrador, वहीं से इनका नाम पड़ा है Labrador. सो ऐसा है कि Labrador जो स्टेट है उसके आसपास में पानी ही पानी है, some kind of ocean is there. So जो वहाँ पे ओशियन है वहाँ पे गन्स रिट्रीव और फिश को पकड़ने का काम सब जो भी ओनर होते थे Labrador के वो सब इस Labrador से करवाते थे। तो इनकी स्विमिंग पावर बहुत ही तेज़ थी, इनके पॉज बहुत अच्छे थे स्विमिंग करने के लिए, इनका जो भी एबिलिटी थी वो स्विमिंग के लिए बहुत अच्छी थी, एजिलिटी इनकी बहुत अच्छी थी अमंग दैट स्विमिंग। और अगर मैं बात करूँ इनकी लाइफ लाइफ एक्सपेक्टेंसी की, यानी ये कितने साल तक जीते हैं एवरेजली आज तक का जितना काउंट हो रखा है अकॉर्डिंग टू विकीपीडिया, सो ये है कुछ टेन दस से बारह साल के बीच में। इनका ओरिजिन न्यू फाउंड लैंड से, और ये तीन कलर में फाउंड होते हैं, ब्लैक, चॉकलेट, येलो, और कुछ कुछ वाइट में भी होते हैं जो कि येलो में ही मिक्स्ड होते हैं और रेड। और कुछ और अगर इनकी एवरेज हाइट और वेट की बात करी जाए, पहले हाइट की कर लेते हैं, तो मेल की फीमेल से ज़्यादा होती है। मेल की होती है 57 टू 62 और फीमेल की होती है 55 टू 60 सेंटीमीटर, दोनों की सेंटीमीटर। और वेट की बात करूँ तो मेल का ज़्यादा होता है किलोग्राम साइज में। इट्स डिपेंड ना, दोनों डिपेंड करते हैं according to feeding other kind और वेट होता है ट्वेंटी नाइन से थर्टी सिक्स के जी फीमेल का ट्वेंटी फाइव से थर्टी टू के जी और इनका टेम्परामेंट यानी टाइप ऑफ तुम्हारा नेचर इवन टेम्परेट और इंटेलिजेंट होती है। टॉप सेवन नंबर पे आती है ये dog breed intelligent dog breeds में। और बहुत लॉयल होते हैं ट्रस्टिंग जेंटल आउटगोइंग और बेसिकली इनका नेचर बहुत फ्रेंडली होता है according to me and everybody who is owning this type of dog breed. So Labrador retriever यार एक ऐसी ब्रीड है जिसको हम गार्डिंग के लिए प्लस तुम्हारी फ्रेंडली नेचर के लिए ले सकते हैं। नॉट मच अबाउट गार्डिंग क्योंकि ये गार्डिंग अच्छे से भी कर लेते हैं इट्स डिपेंड कि हाउ द ओनर रखेगा उसे। और ये बहुत अच्छा इनका नेचर होता है, बहुत अच्छे से फ्रेंडली होते हैं, लेकिन इनका फ्रेंडली होने का नुकसान भी है कि अगर कोई स्ट्रेंजर आ गया तो इनके साथ भी फ्रेंडली हो जाते हैं तो बहुत टाइप ऑफ स्ट्रेंज थिंग है। ऑलराइट सो अगर आपको एक ऐसा डॉग चाहिए जो गार्डिंग करे प्लस जो आपके लिए फैमिली के लिए टाइप ऑफ Labrador ऐसी ब्रीड है जो ऑलमोस्ट अगर आपकी फैमिली छोटी है या बड़ी है, दोनों फैमिली में सूटेबल है, मीडियम में भी सब में सूटेबल है, बहुत अच्छी डॉग ब्रीड है। और इनकी प्राइस रेंज फिफ्टीन थाउजेंड से लेके अकॉर्डिंग टू अस मेरे नियर बाय एट थाउजेंड से लेके सिक्सटीन थाउजेंड के बीच में। और अगर आपको एक परफेक्ट चैम्पियन लाइन का जो चैम्पियंस होते हैं ना, जिन डॉगों का जो चैम्पियन का आपका कॉन्टेस्ट होता है, तो उसमें जो जीतता है उसकी जो सन या डॉटर होते हैं वो उनका प्राइस तो बहुत ज़्यादा होता है, sixty thousand to lakh and above that. So it's depend. और नॉर्मल तो एट थाउजेंड से सिक्सटीन थाउजेंड के बीच में मिलता है नियर मी। सो और अगर if we are gonna talk about इनकी आपको क्यों लेना चाहिए एक Labrador, तो Labrador लेने के यार आपको खुद आपको एक टाइप ऑफ होना चाहिए कि मुझे एक गार्ड डॉग भी चाहिए और मुझे एक फ्रेंडली डॉग भी चाहिए। ज़्यादा मेरे को फ्रेंडली डॉग चाहिए, इसलिए मेरे को Labrador retriever चाहिए। ऑलराइट, सो ये एक अच्छा पॉइंट है Labrador का। सो, अगर आप बाई करना चाहते हैं एक ऐसी डॉग ब्रीड जो फ्रेंडली हो, आप Labrador की तरफ बढ़ सक बढ़ सकते हैं। और अगर आपको गार्डिंग के लिए चाहिए perfect guarding plus friendly, so आप germen shefered की तरफ बढ़ सकते हैं। उसके लिए भी मैं डिटेल वीडियो दे रखी है, ऊपर आई बटन में लिंक है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में है। और अगर आपको क्यूट पिक्चर्स पिक्चर्स देखनी है Labrador की और royal canin की आपको अगर unboxing देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है सब वीडियो का, जाके देख लेना। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना आप दोस्तों के साथ। अपने पेट का ख्याल रखना, अपना ख्याल रखना। All the best, bye bye, take care.